नमस्कार दोस्तों, ये है Trading Psychology का एपिसोड टू। दोस्तों, फर्स्ट एपिसोड में हमने जाना था कि Trading Psychology क्या होती है और Trading Psychology का बाजार में कितना महत्व है। अगर आपने अभी तक Trading Psychology का फर्स्ट एपिसोड नहीं देखा है तो आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाकर या ऊपर आई बटन पर क्लिक करके फर्स्ट एपिसोड को देख लीजिए। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए अब हम एपिसोड टू की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा अनसक्सेसफुल ट्रेडर की साइकोलॉजी और बिहेवियर के विषय में। Trading Psychology के अनुसार वे कौन सी गलतियां हैं जो एक ट्रेडर बार बार करता है जिसके कारण वह एक सक्सेसफुल ट्रेडर नहीं बन पाता है। तो सबसे पहला जो साइकोलॉजिकल कारण है वो है Trading Without Knowledge, मतलब कि बिना किसी जानकारी के बाजार में ट्रेडिंग करना। दोस्तों, आपने ऐसे कई ट्रेडर बाजार में देखे होंगे जिन्हें शेयर बाजार की ए बी सी डी भी नहीं पता है, वह बाजार में आते ही ट्रेडिंग करना शुरू कर देते हैं। ना तो इन लोगों के पास टेक्निकल एनालिसिस का कोई नॉलेज होता है और ना ही फंडामेंटल एनालिसिस का। यह लोग दूसरों से इंस्पायर होकर बाजार में एंट्री करते हैं, जैसे कि इनके किसी दोस्त या रिश्तेदार ने शेयर बाजार में लाखों करोड़ों रुपए कमा लिए हैं तो ये लोग इनको देखकर इंस्पायर हो जाते हैं और बाजार में डायरेक्ट ट्रेडिंग करना शुरू कर देते हैं। इसके बाद बाजार इनका क्या हाल करता है ये तो आप सभी भली भांति जानते ही हैं। मुझे नहीं लगता है कि मुझे इस विषय में आपको बताने की जरूरत है। यहाँ पर इन लोगों को यह समझना जरूरी है कि शेयर बाजार में आने वाले नब्बे प्रतिशत लोग यहाँ पर अपना सारा पैसा डुबो देते हैं, केवल और केवल दस प्रतिशत लोग ही इस बाजार में मुनाफा कमा पाते हैं। ये दस प्रतिशत लोग वे होते हैं जो पहले बाजार में टेक्निकल एनालिसिस को सीखते हैं, Trading Psychology के विषय में सीखते हैं, फंडामेंटल एनालिसिस को सीखते हैं, इस बाजार को रीड करने की क्षमता को विकसित करते हैं, तब जाकर यह लोग इस बाजार में मुनाफा कमा पाते हैं। तो यहाँ पर पहला जो कारण है ट्रेडर के लॉस खाने का वो है Trading Without Knowledge. अगला जो कारण है वो है treat trading like a gambling, मतलब कि ट्रेडिंग को सट्टा समझना। दोस्तों, कई लोग शेयर बाजार में ट्रेडिंग को सट्टा समझते हैं और अपने आप को बाजार का सटोरिया। ऐसे लोग बाजार में यह सोचकर आते हैं कि यहाँ पर हम कुछ लाख रुपए लेकर आए हैं, अब हम इन पैसों से बाजार में दाव लगाएंगे, और यह सोचते हैं कि इन पैसों से या तो आर या फिर पार। इसके बाद वे लोग बाजार में कुछ भी खरीद लेते हैं, कहीं से भी खरीद लेते हैं। इसके लिए ना तो वे कोई एनालिसिस करते हैं और ना ही कोई टेक्निकल देखते हैं और ना ही कोई फंडामेंटल देखते हैं। इन लोगों की बस बाजार से लड़ाई होती है, आर या पार की। इसके बाद बाजार में इनका क्या हाल होता है ये तो आप सभी जानते ही हैं। यहाँ पर सीखने वाली बात यह है कि बाजार कोई सट्टा मार्केट नहीं है जो आप यहाँ पर आकर दाव लगाना शुरू कर दो।
अगला जो कारण है वो है इमोशनल ट्रेडिंग, मतलब कि भावनात्मक ट्रेडिंग। दोस्तों, यह जो समस्या है इमोशनल ट्रेडिंग की, यह लगभग सभी ट्रेडर के साथ होती है और इन्हीं इमोशंस में आकर ट्रेडर कभी ऐसे ट्रेड कर लेता है जो उसको नहीं करना चाहिए। इमोशनल ट्रेडिंग की सबसे खास बात यह है कि आपको चाहे Technical Analysis आता हो या ना आता हो, यह सभी ट्रेडर को प्रभावित करता है। जैसे कि अगर आपको Technical Analysis की अच्छी खासी जानकारी है और आप कोई टेक्निकल देखकर बाजार में ट्रेड लेते हैं, उसके बाद आपके इमोशंस आपको अलग अलग तरह से प्रभावित करने लगते हैं। आपका मन आपसे कहता है, अरे यार कहीं ये ट्रेड मैंने गलत तो नहीं ले लिया, कहीं बाजार इसी जगह से वापस पलट तो नहीं जाएगा, अगर मेरा स्टॉप लॉस हिट हो गया तो क्या होगा। इसी तरह के कई ख्याल आपके दिमाग में चलने लगते हैं और आपके दिलो दिमाग में ट्रेड को लेकर भय पैदा हो जाता है और आपको डर लगने लगता है। आपका ट्रेड टारगेट को हिट करे उससे पहले ही आप इमोशनल होकर ट्रेड से बाहर हो जाते हो और उसके बाद ट्रेड अपना टारगेट हिट कर देता है और आप निराश होने लगते हो और आप सोचने लगते हो मैंने इतनी जल्दबाजी क्यों करी। कभी कभी ऐसा भी होता है कि आप टेक्निकल के अनुसार कोई ट्रेड लेते हैं और ट्रेड लेने के कुछ समय बाद वह अच्छे खासे प्रॉफिट में चला जाता है। तब ट्रेड में जो प्रॉफिट हो रहा है वह आपके दिमाग में घुसने लगता है। तब ट्रेडर यह सोचने लगता है कि अगर मेरी क्वांटिटी यहाँ पर डबल होती तो मुझे इतना प्रॉफिट हो रहा होता। आप यहाँ पर ख्याली पुलाव बनाने लगते हो, आप यहाँ पर लालच के शिकार हो जाते हो और इसी लालच के चलते जब ट्रेड टारगेट को हिट करता है तब भी आप बाजार में प्रॉफिट बुक नहीं करते हो और इसी लालच के चलते कभी-कभी ट्रेडर्स को बहुत बड़ा नुकसान भी हो जाता है। दोस्तों, कभी-कभी कुछ ट्रेडर ऐसे भी होते हैं जो कि जोश में आकर ट्रेड करते हैं और जोश में अक्सर व्यक्ति अपना होश खो देता है और ट्रेड लेने के बाद जब ट्रेड लॉस में जाने लगता है तब ट्रेडर को कुछ समझ नहीं आता है कि वह क्या कर रहा है। उसे समझ ही नहीं आता है कि स्टॉप लॉस कहाँ पर लगाना है, रिस्क मैनेजमेंट कैसे करना है। और जब ट्रेडर को समझ में आता है कि वह क्या गलती कर रहा है तब तक उसे बहुत बड़ा लॉस हो चुका होता है। दोस्तों, यू एस ए में एक सर्वे किया गया, उसमें यह जानने की कोशिश की गई कि वो कौन से कारण हैं जिसकी वजह से मैक्सिमम ट्रेडर स्टॉक मार्केट में लॉस का सामना करते हैं। तब इस सर्वे में यह पता चला कि जो ट्रेडर ट्रेडिंग के दौरान अपने इमोशंस को कंट्रोल में नहीं रख पाते हैं, जो बाजार में भावुक होकर ट्रेड करते हैं, जो डर या लालच में आकर ट्रेड से एग्जिट कर लेते हैं, ऐसे ट्रेडर बाजार में लॉस का सामना करते हैं। जो लोग इमोशनली वीक होते हैं, जो ट्रेडिंग के दौरान अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, वे ट्रेडर बाजार में हमेशा लॉस खाते हैं। देखिए, यहाँ पर आपको एक चीज को समझना होगा कि हम लोग इंसान हैं और हम अपने इमोशंस को, अपनी भावनाओं को पूरी तरह से ख़त्म कर दें ये तो हो नहीं सकता है। हम बस यहाँ पर इतना कर सकते हैं कि हम इन भावनाओं को, इन इमोशंस को कंट्रोल करना सीख लें। और Trading Psychology का मुख्य उद्देश्य यही है कि एक ट्रेडर अपनी भावनाओं को, अपने इमोशंस को कंट्रोल करना सीख ले। वह किसी भी डर, लालच, दबाव या जोश में आकर कोई भी ट्रेड ना करे। यहाँ पर आपको इस बात को समझना बहुत जरूरी है कि आपको कोई भी यह नहीं सिखा सकता है कि आप अपने इमोशंस को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि आपको किसी ट्रेड में लॉस हो जाए, उसके बाद आप बहुत दुखी या अपने आप पर बहुत गुस्सा होते हो, तो अब आप अपने गुस्से को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं ये तो मैं आपको नहीं बता सकता। यह तो व्यक्ति व्यक्ति पर निर्भर करता है कि वह अपने इमोशंस को कैसे कंट्रोल करता है। हाँ, लेकिन Trading Psychology आपको यह जरूर बता सकती है कि आप अपने इमोशंस को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। वो हम अगले एपिसोड में जानेंगे, क्योंकि अभी तो हम इस एपिसोड में ट्रेडर की गलतियों को समझने की और जानने की कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लो यार, और अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, अगला जो कारण है वो है Revenge Trading Mod, मतलब कि बदले की भावना के साथ ट्रेडिंग करना। दोस्तों, जब किसी ट्रेडर को लॉस हो जाता है या उसका स्टॉप लॉस बार बार हिट हो जाता है, तब वह Revenge Trading Mod में आ जाता है। ट्रेडर यह सोचता है कि बाजार बार बार मेरा स्टॉप लॉस हिट करने आता है और मेरा स्टॉप लॉस हिट करने के बाद वापस से ऊपर चला जाता है। ट्रेडर यहाँ पर बाजार से लड़ाई करने की सोचने लगता है। उसे लगता है कि बाजार बार बार मेरा स्टॉप लॉस हिट करता है, अब तो इस बार मैं ट्रेड में स्टॉप लॉस ही नहीं लगाऊंगा, देखता हूँ कि बाजार कहाँ तक जाता है। इस बार तो मेरी बाजार से आर या पार की लड़ाई है। इस बार बाजार या तो मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट देगा या फिर मेरा अकाउंट साफ। मतलब कि Revenge Trading Mod में ट्रेडर जिद पकड़ लेता है कि बाजार को मुझे प्रॉफिट देना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर ट्रेडर को यह समझना चाहिए कि यह बाजार इमोशनलेस होकर चलता है। इस बाजार को कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आप बाजार में प्रॉफिट बना रहे हो या लॉस खा रहे हो, बाजार तो हमेशा उसी के हिसाब से ही चलेगा। यहाँ पर हर एक ट्रेडर को यह समझना चाहिए कि बाजार ट्रेडर के हिसाब से नहीं चलता है, ट्रेडर को बाजार के हिसाब से चलना पड़ता है। क्योंकि अगर आप बदले की भावना के साथ ट्रेडिंग करोगे, रिवेंज मोड में ट्रेडिंग करोगे, तो आखिर में लॉस आपका ही होगा। कोई भी व्यक्ति इस बाजार से लड़ नहीं सकता है, क्योंकि यह बाजार तो सागर की तरह है। इसमें हर रोज लहरें उठती हैं और उन लहरों में कई अनाड़ी ट्रेडर बहकर चले जाते हैं। एक बार की बात है, एक आदमी समुद्र के किनारे टहल रहा था। तभी समुद्र में से एक लहर आई और वह आदमी पूरा गीला हो गया। तब उस आदमी ने यह सोचा कि समुद्र की इतनी हिम्मत कि मुझे गीला कर दिया, अब मैं इस पूरे समुद्र को खाली कर दूंगा। वह आदमी अपने घर गया और एक बाल्टी लेकर वापस आ गया और समुद्र को खाली करने में लग गया। तभी अचानक एक बड़ी सी लहर आई और उस आदमी को अपने साथ बहाकर ले गई। तो इस छोटी सी कहानी से आपको यह समझ में आ ही गया होगा कि जिस प्रकार से वह आदमी कभी भी समुद्र को खाली नहीं कर सकता था, उसी प्रकार आप भी रिवेंज ट्रेडिंग करके बाजार से जीत नहीं सकते हो। जिस प्रकार उस व्यक्ति को एक लहर बहाकर ले गई थी, उसी प्रकार यह बाजार आपको Revenge Trading Mod के कारण लॉस में डुबाता जाएगा। इसलिए हर एक ट्रेडर को Revenge Trading Mod से बचना चाहिए। अगर कभी थोड़ा बहुत लॉस स्टॉप लॉस के कारण लग भी जाए तो उसे बाजार का हिस्सा समझकर भूल जाना चाहिए। जैसा कि मैं आपसे हमेशा कहता हूँ, स्टॉप लॉस हिट होना तो बाजार का ही एक हिस्सा है जो कि होना ही है। अगला जो कारण है वो है Trading FOMO. FOMO मतलब कि fear of missing out. Trading FOMO मतलब कि कहीं ट्रेड ना छूट जाए, इस बात का डर। दोस्तों, कई ट्रेडर बाजार में Trading FOMO के शिकार भी हो जाते हैं और इसी फोमो के चलते ट्रेडर कहीं पर भी बाइंग या सेलिंग की पोजीशन बना लेते हैं और वह ट्रेड में फंस जाते हैं या कहें कि ट्रेड में ट्रैप हो जाते हैं। Trading FOMO को आपको अच्छे से समझाने के लिए मैं आपको यहाँ पर एक छोटी सी स्टोरी सुनाता हूँ। एक बार एक बिजनेसमैन और उसका असिस्टेंट एक गांव में जाते हैं और गांव में जाकर गांव के लोगों से कहते हैं कि हम शहर से आए हैं, हमने सुना है कि आपके गांव में बहुत सारे बंदर हैं, हम उन बंदरों को खरीदना चाहते हैं। अगर आप लोग बंदरों को पकड़कर हमारे पास लेकर आओगे तो हम एक बंदर के आपको दस रुपए देंगे। तभी गांव के एक आदमी ने उस असिस्टेंट से पूछा, आपको बंदर क्यों चाहिए? क्या शहर में बंदरों की कमी हो गई है या फिर शहर में बंदरों का कोई मेला लगा है? तब असिस्टेंट बोला, अरे ऐसी बात नहीं है, वो क्या है ना कि शहर में एक सर्कस लगा है और उस सर्कस में अच्छी क्वालिटी के बंदर चाहिए जो कि सर्कस में नाच गाना कर सके, इसलिए हमें बंदर चाहिए। हम इन बंदरों को लेकर सर्कस वालों को बेच देंगे। अब गांव के कुछ लोगों ने सोचा कि क्यों ना हम लोग बंदर पकड़ने का काम करें और इस व्यापारी को बेच दें, जिससे हमारी एक नई इनकम शुरू हो जाएगी। अब गांव के कुछ लोगों ने बंदर पकड़ने का काम शुरू किया। वे दिन भर बंदर पकड़ते और शाम को व्यापारी को जाकर बेच देते। कुछ दिनों तक यह काम ऐसे ही चलता रहा। फिर गांव में धीरे धीरे बंदरों की कमी होने लगी। अब गांव के लोग मुश्किल से दस या पंद्रह बंदर ही दिन भर में पकड़ पाते थे। यह स्थिति देखकर व्यापारी ने कहा, अब आपको एक बंदर के बीस रुपए मिलेंगे, एक बंदर लाओ और बीस रुपए ले जाओ। गांव के लोग फिर पूरे जोश से बंदर पकड़ने लगे और मुश्किल से दिन भर में सात या आठ बंदर ही पकड़ पाते थे। यह स्थिति देखकर व्यापारी ने कहा, अब आपको एक बंदर के पचास रुपए मिलेंगे, एक बंदर लाओ और पचास रुपए ले जाओ। गांव के लोग पूरे जोश के साथ बंदर पकड़ने लगे और मुश्किल से उनको दिन भर में पांच या छह बंदर ही मिलते थे। अब फिर व्यापारी ने कहा, अब आपको एक बंदर के सौ रुपए मिलेंगे, एक बंदर लाओ और सौ रुपए ले जाओ। अब यह बात सभी गांव वालों के पास पहुंच गई कि व्यापारी अब एक बंदर के सौ रुपए दे रहा है। गांव वालों ने अपने सारे काम धंधे बंद किए और बंदर पकड़ने में लग गए और दिन भर में मुश्किल से एक या दो बंदर ही पकड़ पाए। अब यह स्थिति देखकर व्यापारी ने कहा, अब आपको एक बंदर के तीन सौ रुपए मिलेंगे, एक बंदर लाओ और तीन सौ रुपए ले जाओ। गांव वाले पूरे जोश में बंदर पकड़ने निकले, पर दिन भर में मुश्किल से उन्हें एक बंदर ही मिला। अब व्यापारी ने कहा कि अब आपको एक बंदर के पाँच सौ रुपए मिलेंगे, एक बंदर लाओ और पाँच सौ रुपए ले जाओ। अब गांव वाले जंगल जंगल घूमे, हर जगह ढूंढी, पर उनको एक भी बंदर नहीं मिला। गांव वालों ने एक एक कोना छान मारा, पर उनको कहीं से भी एक भी बंदर नहीं मिल रहा था। अब ये स्थिति देखकर व्यापारी ने कहा, अब आपको एक बंदर के एक हजार रुपए मिलेंगे। सभी गांव वालों की आंखों में चमक आ गई। गांव वाले बहुत खुश हो गए कि एक बंदर के एक हजार रुपए, वाह क्या बात है। तब व्यापारी ने कहा, अगर कल तक तुम लोग बंदर लेकर नहीं आए तो हम इन बंदरों को लेकर वापिस शहर चले जाएंगे और वहां पर जाकर सर्कस वालों को बंदर बेच देंगे। उसके बाद हमें बंदरों की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। तो अगर बंदर लाना है तो कल ही लेकर आ जाना। अब गांव वालों को चिंता होने लगी, अगर आज बंदर नहीं पकड़े तो कल व्यापारी को बंदर कहाँ से देंगे और व्यापारी वापस शहर चला जाएगा। गांव वालों ने हर एक जगह छान मारी, जंगल का एक एक कोना ढूंढ लिया, पर कहीं से भी एक भी बंदर नहीं मिला। अब रात में सभी गांव वाले चिंता में बैठे हुए थे। तभी व्यापारी का असिस्टेंट गांव वालों के पास आया और बोला कि मुझे पता चला है आप लोगों को एक भी बंदर नहीं मिला है, तो क्यों ना एक काम करें, जो बंदर अभी पिंजरे में बंद हैं वो आप लोग मुझसे छह सौ छह सौ रुपए में खरीद लो और सुबह आकर व्यापारी को एक एक हजार रुपए में बेच देना। इस तरह हम दोनों का फायदा हो जाएगा और व्यापारी को क्या पता चलेगा कि यह कौन से बंदर हैं। सभी गांव वालों को असिस्टेंट की यह योजना बहुत पसंद आई और गांव वालों ने हाँ कर दी। तब गांव वालों ने अपने घरों से पैसे निकाले, अपने घर में पड़े गहने गिरवी रखे, अपने घर को, अपने खेतों को, हर चीज को गिरवी रखा और फिर उस असिस्टेंट से सारे बंदर छह सौ छह सौ रुपए में खरीद लिए। किसी ने दस बंदर खरीदे, किसी ने बीस, किसी ने पचास, तो किसी ने सौ बंदर। ऐसे करके सभी गांव वालों ने सभी बंदर खरीद लिए। अब सभी गांव वाले सुबह होने का इंतजार करने लगे और सोचने लगे, जैसे ही सुबह होगी व्यापारी के पास जाएंगे और एक एक हजार रुपए में बंदर बेच देंगे। सभी गांव वाले अपने अपने मुनाफे का कैलकुलेशन करने लगे। सभी गांव वाले अपने अपने बंदरों को गिनकर खुश हो रहे थे। अब सुबह हुई, गांव वाले अपने अपने बंदर लेकर व्यापारी के ऑफिस गए। सुबह की दस बज गई, व्यापारी और उसका असिस्टेंट ऑफिस नहीं आए। गांव वालों ने सोचा शायद कुछ काम आ गया होगा, इसलिए थोड़ी देर लग रही है आने में। अब दोपहर की बारह बज गई, कोई नहीं आया। अब गांव वाले थोड़ी चिंता करने लगे।
अब दोपहर की दो बज गई, ना व्यापारी आया और ना ही उसका असिस्टेंट। सभी गांव वालों की हवाइयां उड़ने लगी। गांव वालों के मुंह रोने जैसे होने लगे। गांव वालों को समझ में आ चुका था कि उनके साथ क्या खेल खेला गया था। वे सभी अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहे थे और धीरे धीरे उनका इंतजार निराशा में बदल चुका था। गांव के सभी लोग कंगाल हो चुके थे। बड़े बड़े धनी लोग भी फटेहाल और कर्ज में डूब चुके थे और जो बंदर उन्होंने छह सौ छह सौ रुपए देकर खरीदे थे, अब वह उन्हें मुंह बनाकर चिढ़ा रहे थे। तो अब आप यहाँ पर बिजनेसमैन को समझिए शेयर बाजार का बिग प्लेयर या कहें कि बड़ा ट्रेडर, और असिस्टेंट को समझिए आप शेयर बाजार का broker, market tip provider company, news channel पर टिप देने वाले या आपके अंदर का लालच जो आपको उन दामों पर शेयर खरीदने के लिए प्रेरित करता है, और जो गांव वाले हैं वो आप जैसे छोटे ट्रेडर। जब व्यापारी ने गांव वालों से कहा अब आपको एक बंदर के एक हजार रुपए मिलेंगे और अगर कल तक तुम लोग बंदर लेकर नहीं आए तो मैं इन बंदरों को लेकर वापिस शहर चला जाऊंगा। यह सुनकर गांव वालों में डर आ गया, अगर हम बंदर नहीं लाए तो व्यापारी कल चला जाएगा और फिर वापस नहीं आएगा। बिल्कुल ठीक ऐसा ही डर शेयर बाजार में ट्रेडिंग के दौरान ट्रेडर के दिमाग में भी आता है, जिसे Trading FOMO कहते हैं। और वह इसी फोमो के चलते अपने ब्रोकर की टिप पर, न्यूज़ चैनल की टिप पर, टिप्स प्रोवाइडर कंपनी की टिप पर या अपने लालच के कारण कोई भी शेयर कहीं से भी खरीद लेता है और उसके बाद वह उस ट्रेड में फंस जाता है। अगर आप भी Trading FOMO के शिकार हैं तो आपको भी इस चीज से बच के रहना चाहिए। अगर आपसे कोई ट्रेड छूट जाए तो उसे जाने दीजिए, उसके पीछे मत पड़िए। इस बाजार में आपको ट्रेड लेने के कई मौके रोज मिलते हैं, जो मौका छूट जाए उसे जाने दीजिए और एक नए मौके का इंतजार कीजिए। जैसे कि आपने किसी ट्रेन का टिकट लिया और आपके बैठने से पहले ही ट्रेन चल पड़ी, तो क्या आप उस ट्रेन के पीछे पीछे भागोगे कि भाई मैंने तो ट्रेन की टिकट ली है, मैं तो इसी ट्रेन में बैठूंगा? समझ रहे हो आप, ट्रेडर यहाँ पर कितनी बड़ी गलती करता है। जो ट्रेड छूट गया है उसे जाने दो, अब जो नया ट्रेड बनेगा उस पर नजर रखो। अगला जो कारण है वो है ओवर एनालिसिस, मतलब कि बाजार का जरूरत से ज्यादा एनालिसिस करना। दोस्तों कई ट्रेडर ऐसे होते हैं जो ट्रेड लेने से पहले और ट्रेड लेने के बाद अलग अलग स्ट्रेटेजीज के साथ या अलग अलग इंडिकेटर के साथ ट्रेड को एनालिसिस करते रहते हैं और वो देखते हैं कि एक स्ट्रेटेजी तो ट्रेड में बाइंग दिखा रही है और एक स्ट्रेटेजी ट्रेड में सेलिंग। कुछ इंडिकेटर्स ट्रेड में बाइंग दिखा रहे हैं और कुछ इंडिकेटर्स ट्रेड में सेलिंग, और वे इसी ओवर एनालिसिस के चलते ट्रेड में कंफ्यूज हो जाते हैं और उन्हें समझ ही नहीं आता है कि उन्हें क्या करना चाहिए बाजार में। तो आपको हमेशा एक ट्रेड में एक ही स्ट्रेटेजी को फॉलो करना चाहिए या फिर दो से ज्यादा इंडिकेटर को एक साथ फॉलो नहीं करना चाहिए। अगला जो कारण है वो है ओवर ट्रेडिंग, मतलब कि जरूरत से ज्यादा ट्रेडिंग। दोस्तों कई ट्रेडर इस बाजार में ओवर ट्रेडिंग के भी शिकार हो जाते हैं। मतलब कि एक ही दिन में कई ट्रेड करते हैं या एक साथ कई पोजीशन खड़ी कर लेते हैं और जब उनकी सारी पोजीशन एक साथ लॉस में जाने लगती हैं तब ट्रेडर को कुछ समझ नहीं आता है कि अब क्या करना चाहिए और उसे लॉस हो जाता है। कभी कभी एक ही दिन में बहुत सारा प्रॉफिट कमाने के चक्कर में कई सारे ट्रेड करते हैं और दिन खत्म होते होते वे लॉस में ही दिखाई देते हैं। मतलब कि ट्रेडिंग में किसी प्रकार का कोई डिसिप्लिन नहीं रखते हैं। अगला जो कारण इस बाजार में दिखाई देता है वो है ट्रेडिंग विदाउट स्टॉप लॉस, मतलब कि बिना स्टॉप लॉस के ट्रेडिंग करना। दोस्तों अधिकांश ट्रेडर इस बाजार में बिना स्टॉप लॉस के ही ट्रेडिंग करते हैं और जब उनसे पूछा जाता है कि आप स्टॉप लॉस क्यों नहीं लगाते हो तो वे कहते हैं कि अरे भाई स्टॉप लॉस तो होता ही है हिट होने के लिए, जब भी हम स्टॉप लॉस लगाते हैं वो हिट हो ही जाता है, चाहे कुछ भी कर लो। दोस्तों बिना स्टॉप लॉस के ट्रेडिंग करने का मतलब है ऐसी गाड़ी चलाना जिसमें ब्रेक ही ना हो, और बिना ब्रेक वाली गाड़ी चलाने का क्या परिणाम होता है ये तो आप सभी अच्छी तरह से जानते ही हैं। दोस्तों अगला जो कारण है वो है Averaging. दोस्तों जो ट्रेडर बाजार में स्टॉप लॉस नहीं लगाते हैं वे अपने ट्रेड की Averaging करने में लग जाते हैं। जैसे कि किसी ट्रेडर ने ए बी सी शेयर को दो हज़ार रुपये में खरीदा और उसकी क्वांटिटी दो सौ शेयर की है और शेयर खरीदने के बाद स्टॉप लॉस नहीं लगाया। अब शेयर घटकर अट्ठारह सौ रुपये पर आ गया है। यहाँ से ट्रेडर ने तीन सौ शेयर और खरीदे और फिर स्टॉप लॉस नहीं लगाया। अब शेयर घटकर पंद्रह सौ रुपये पर आ गया है। यहाँ से ट्रेडर ने चार सौ शेयर और खरीदे और फिर स्टॉप लॉस नहीं लगाया। अब शेयर घटकर बारह सौ रुपये पर आ गया है। यहाँ से ट्रेडर ने पाँच सौ शेयर और खरीदे, फिर स्टॉप लॉस नहीं लगाया। अब शेयर घटकर एक हजार रुपये पर आ गया है। ट्रेडर को कुछ समझ नहीं आ रहा है कि यह क्या हो रहा है। अब शेयर घटकर सात सौ रुपये पर आ गया है। ट्रेडर पूरी तरह से हताश और निराश हो चुका है। आखिर में वो थक हार कर ट्रेड से एग्जिट हो जाता है और एक बहुत बड़ा लॉस बुक कर लेता है। दोस्तों ट्रेडिंग के नजरिए से Averaging का कोई काम नहीं है। Averaging सिर्फ और सिर्फ इन्वेस्टमेंट में की जाती है। जहां पर ट्रेडिंग की बात आती है वहां पर आपको हमेशा स्टॉप लॉस को फॉलो करना ही पड़ेगा। अगर आप ट्रेडिंग में स्टॉप लॉस को फॉलो नहीं कर रहे हो तो इसका सीधा सा मतलब यह है कि आप बाजार में सट्टा खेल रहे हो। दोस्तों अगला जो कारण है वो है ट्रेडिंग विथ हैवी क्वांटिटी, मतलब कि बड़ी क्वांटिटी में ट्रेड करना। दोस्तों कई ट्रेडर अच्छा और बड़ा मुनाफा कमाने के चक्कर में बहुत बड़ी क्वांटिटी में ट्रेडिंग करते हैं जो कि उनके ट्रेडिंग कैपिटल को बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करती हैं। जैसे कि किसी ट्रेडर की ट्रेड करने की कैपेसिटी सौ शेयर की है उसके ट्रेडिंग कैपिटल के हिसाब से, लेकिन वह ट्रेडर उस ट्रेडिंग कैपिटल पर एक हज़ार शेयर के साथ ट्रेडिंग करता है तो इसका मतलब साफ है कि वह ट्रेडर बाजार में सट्टा खेल रहा है। वह ट्रेडर मार्जिन ट्रेडिंग के चक्कर में पड़कर जल्दी से अमीर बनने की कोशिश कर रहा है। हेवी क्वांटिटी में ट्रेडिंग करने का मतलब है हेवी लॉस की तरफ जाने की कोशिश करना। दोस्तों, ये कुछ ऐसे साइकोलॉजिकल कारण थे जिनकी वजह से मैक्सिमम ट्रेडर बाजार में असफल हो जाते हैं और बाजार में कभी भी एक सक्सेसफुल और प्रोफेशनल ट्रेडर नहीं बन पाते हैं। अगर इनमें से आपके अंदर कोई ऐसा कारण है जो आपको एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनने से रोक रहा है, तो Trading Psychology के अनुसार नब्बे दिनों तक लगातार आप उसे अवॉइड करके आप इन कारणों से छुटकारा पा सकते हैं। मतलब कि नब्बे दिनों तक लगातार आपको इन हरकतों को नहीं करना है। दोस्तों, इस वीडियो को देखकर आपको अपने अंदर के भी कुछ ऐसे कारणों का पता चला होगा जो आपको एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनने से रोक रहे होंगे। तो इनमें से वो कौन से कारण हैं जो आपको एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनने से रोक रहे हैं, आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर बता सकते हैं। या इन कारणों के अलावा भी कोई ऐसा कारण है जो आपको रोक रहा है तो आप मुझे बता सकते हो कमेंट बॉक्स में जाकर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने जाना कि वे कौन से साइकोलॉजिकल कारण हैं जिसके कारण एक ट्रेडर बाजार में असफल हो जाता है। अगले एपिसोड में हम एक सक्सेसफुल ट्रेडर की साइकोलॉजी, उसके बिहेवियर, उसकी हैबिट और उसके माइंडसेट को समझने की कोशिश करेंगे। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर वीडियो से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल आपके दिमाग में है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हो। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। गुड बाय, धन्यवाद।